महा कुम्भ जब जब आता है मेरे शहर प्रयागराज को कुछ न कुछ दे कर ही जाता है हाँ आपके सामने जो द्रिश्य है वही प्रयागराज महा कुम्भ है अब हम निर्मान की यात्रा में प्रवेश कर चुके हैं जो दो महीने की यात्रा है निर्मान की यात्रा का मतलब महा कुम्भ की तयारी से है आप सब के लिए ये महा कुम्भ तयार किया जा रहा है ये कोई सपना नहीं है ये सत्य है ये प्रयागराज का महाकुम्भ आप सब के लिए तैयार किया जा रहा है आप सब को यहाँ इस महाकुम्भ में अवश्य ही आना चाहिए ये महाकुम्भ आप सब के जीवन के लिए शुबों यहीं कामना करके आएए हम वीडियो की शुरुवात करते है आज हम आपको प्रयागराज के महाकुम्ब मिले के पास गंगापार जून सी इलाके में लेकर आये है यहाँ एक पुराना शिव मंदिर जिसका नाम गंगोली शिवालय है यहाँ पर एक सुन्दर सा शिवलिंग मौजूद है जो काफी पुराना शिवलिंग है महाकुम्ब के समय इस मंदिर में हमेशा भक्तों की चहल पहल रहती है भगवान शिव के भक्त इस मंदिर में महाकुम्ब के समय रोजाना दर्शन करेगे आज हम आपको वीडियो के माध्यम से भगवान शिव के दर्शन कराने आए है आप भी मेरे साथ दर्शन करिये पुराने शिवलिंड का वीडियो में बने रहिए वीडियो में आगे हम और भी जानकारी देने वाले है आप देने वाले है प्रयागराज शहर के सभी मंदिरों को एक नए तरीके से सजाया जा रहा ताकि आप सभी को महाकुम्ब के मिले में एक नया अनुभूती प्रदान हो इस मंदिर के बहरी दिवारों को काफी अच्छे तरीके से सजा दिया गया है ताकि आपको एक नया अनुभव मिल सके आप भी यहां बनाई गई पेंटिंग का घर बैठ कर आनंद लीजिये हो सकता है आप महाकुम्ब मिले में आए लेकिन शायद यहां ना आपाए क्योंकि मि मिला इतना विशाल होगा कि सभी जगा पहुँच पाना असंभव है इसलिए मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको महाकुम्ब के सभी रंगों से रूबरू करा रहा हूँ इस मंदिर की सभी दिवारों पर भगवान शिव और अन्यदेवी देवताओं के चित्र बनाए गए है जो देखने में बहुत ही आकरशक है जब कुम मिला 2019 हुआ था तो यहां पर पेंटिंग बनाई गई थी और पुनह 2025 में यहां न्यू पेंटिंग फिर बनाई गई जब कर दो है झाल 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 झाल